हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज में हम पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे। देखिए कॉलम वन कॉलम टू को हमें मैच करना है, तो कैसे करेंगे? देखिए पहला है कोनीफेरस। तो कोनीफेरस को हम किससे मैच करते हैं? कोनीफेरस वाले प्लांट आपके कहाँ पे मिलते हैं? तो ये मिलते हैं आपके, ये होते हैं आपके एवरग्रीन ट्रीज। तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री नंबर। फिर है लाइट वेटेड प्लांट। तो लाइट वेटेड प्लांट आपके कहाँ पे होते हैं? ठीक है, तो ये आपके होते हैं वाटर प्लांट्स, ये बहुत ही हल्के होते हैं। फिर है four number plants with breathing roots. तो ब्रीदिंग रूट्स आपके सुंदरबन में मिलते हैं, तो ये हो जाएगा टू नंबर। और फूड क्रॉप्स आपके कहाँ प्लेन्स पे होते हैं, तो हो जाएगा वन नंबर। तो three four two one option number क्या बनेगा? Option number D. Question number two, question number two क्या है? Identify the X from the given paragraph and select the correct option regarding it. X is an evergreen tall and conical tree growing in hilly areas. X could be pine having needle like leaves. ठीक है, तो इसका आंसर ही भी होगा ऑप्शन नंबर एक, क्योंकि देखिए हिली एरिया में एवरग्रीन ट्रीज होते हैं, साथ ही साथ उन कॉनिकल ट्री होते हैं, कौन के जैसे होते हैं, और उनकी जो पत्तियां होती हैं वो कैसी होती हैं? नीडल शेप की होती हैं, ठीक है ना, सुई के जैसी होती हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे भी आपको क्या करना है? मैच करना है इन्वायरमेंटल कंडीशन और टाइप ऑफ ट्री के बारे में। तो very little rain and dry soil, तो वहाँ पे आपके कैसे प्लांट मिलेंगे? तो वहाँ पे मिलेंगे आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा पहला टू। ठीक है, very little rain and rain drop. तो सेकंड नंबर क्या है? Mesquite tree. Very cold winter, तो वेरी कोल्ड विंटर में कौन से आपके होंगे? तो ये स्प्राउस मिलेगा आपका फोर नंबर। उसके बाद है C water log clay soil. तो वाटर लॉग क्ले सॉइल वाले आपके जो क्ले सॉइल में आपको पता है कौन से पेड़ होते हैं? सुंदरी के, तो ये हो जाएगा वन नंबर। और हॉट एंड वेट क्लाइमेट, तो हॉट और वेट क्लाइमेट में कौन से आपका पेड़ होता है? वो होता है लियाना। ठीक है, तो इसका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, option number A. Question number four, read the given passage and select the option correctly, fill in the blanks two of them. तो यहाँ पे हमें इसमें दो भरना है, हम कैसे भरेंगे इसको पहले देख लीजिए। पहली चीज़ तो यहाँ पे जो हम भरेंगे, ठीक है, इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सेकंड में भरेंगे अपर और सिक्स में भरेंगे नो। तो वैसे इसमें जो भी है वो मैं पूरा आपको बताऊंगा कि इसमें क्या लिखना है, क्या करना है। ठीक है, देखिए पहले नंबर पे लिखा है aquatic plants grow in water. Aquatic plant आपके पानी में होते हैं। They are three types of floating plant. तीन तरीके के फ्लोटिंग प्लांट होते हैं, कौन कौन से? Fix, under water, some plants duckweed and water hyacinth are. तो हैकिंथ और आपके जो डकवीड होते हैं ये कैसे प्लांट हैं? ये आपके फ्लोटिंग प्लांट है। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्लोटिंग, फ्लोटिंग, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर फ्लोटिंग लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद जो second, plants like water lilies have root fix at the bottom. जो वाटर लिली है उसके जो रूट्स होते हैं वो बॉटम में पानी के नीचे क्या होते हैं? फिक्स होते हैं ज़मीन पे। Their leaves have stomata on dash side. तो इसके स्टोमेटा कहाँ पे होते हैं?
ठीक है, तो इसके स्टोमेटा होते हैं अपर साइड में, ठीक है ना, अपर साइड में, यानी कि जो आपकी पत्ती है, पत्ती के ऊपर साइड पे आपके होते हैं stomata. Their stem dash and dash, तो इसके स्टेम कैसे होते हैं, इसके स्टेम हॉलो होते हैं और फ्लेक्सिबल होते हैं। तो थर्ड नंबर पे लिखेंगे हॉलो और फोर नंबर पे लिखेंगे क्या आपका, इसमें लिखेंगे फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल होते हैं ये, ठीक है। फिर hydrilla is and dash plant having, तो हाइड्रिला एक ऐसा प्लांट है, ठीक है, जिस जो अंडर वाटर प्लांट है, मतलब पानी के अंदर रहता है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो इसकी लीव्स हैं वो आपकी क्या है, स्टोमेटा, मतलब कि इसके पास स्टोमेटा नहीं होता। तो देखिए ऐसा हमने क्यों किया कि, और देखिए कोई भी ऑप्शन ऐसा बनेगा नहीं कि फर्स्ट में अंडर वाटर, फर्स्ट में अंडर वाटर हमें लिखना ही नहीं है, ठीक है ना। अंडर वाटर आपका कहाँ पे लिखना था हमें, यहाँ पे फाइव नंबर, तो फाइव नंबर पहला ही गलत हो जाएगा, ठीक है। थर्ड नंबर पे हॉलो लिखना था तो हॉलो थर्ड नंबर पे हम लिखेंगे नहीं, ठीक है ना, तो ये भी गलत हो जाएगा। हॉलो और हॉलो तो चलिए ठीक है, फाइव नंबर पे फ्लोटिंग हुआ, फ्लोटिंग नहीं था, पहले नंबर पे लिखना है, तो ये गलत हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आपका जो ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर डी, जिन पे हम चीज़ों को भर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको यहाँ पे बताना है कि क्या है। तो इसमें जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है option number C, leaves have stomata to give out oxygen and take in carbon dioxide and water vapour from the environment. तो देखिए पहले ध्यान से समझिए इसको कि जो फाइव नंबर में क्वेश्चन सी लिखा हुआ है ना, ये गलत क्यों है, क्योंकि देखिए लीव्स जो होती हैं उनके पास स्टोमेटा तो होता है, उससे ये क्या करते हैं, गैस का एक्सचेंज करते हैं। वाटर वेपर जो होता है वो स्टोमेटा से ही रिलीज़ होता है। कहाँ से रिलीज़ होता है, स्टोमेटा से ही रिलीज़ होता है ट्रांसपिरेशन प्रोसेस से, ठीक है। तो ये जो water vapour from the environment, तो ये इन्वायरमेंट आपसे आपका वाटर वेपर नहीं लेता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे आपको बताना है कि ये क्या है। तो देखिए ये आपका देखिए डॉडर का प्लांट है, ये दूसरे प्लांट पे इस तरीके से होता है, ये येलो कलर का थोड़ा सा होता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा डॉडर प्लांट के बारे में, ऑप्शन नंबर सी। क्या है, such plants are parasitic plant, ये पैरासिटिक प्लांट है। पैरासिटिक प्लांट क्या होते हैं, ऐसे प्लांट जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। क्यों, क्योंकि इनके पास क्लोरोफिल नहीं होता है, ठीक है। और क्लोरोफिल ना होने की वजह से ये अपना खाना प्रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। और ये अपने फूड के लिए दूसरे प्लांट पे क्या रहते हैं, डिपेंडेंट रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है ये आपका सही दे रखा है। Question number seven, match the column, यहाँ पे हमें कॉलम मैच करना है, किससे क्या क्या मैच करेंगे। तो देखिए देवदार हम किससे करेंगे, फोर नंबर से। कोन कोन शेप का होता है, हिली एरिया का पेड़ है देवदार। कैक्टस आपके कहाँ पे होते हैं, इनकी स्पाइंस होते हैं, इसमें कांटे होते हैं, तो फर्स्ट नंबर हो जाएगा। मैंग्रोव्स आपके ब्रीदिंग रूट्स होती हैं, इनको न्यूमेटोफोर्स बोलते हैं, ये सेकंड नंबर पे हो जाएगा। डॉडर आपका क्या है, पैरासिटिक प्लांट, तो फाइव नंबर पे होगा, ठीक है। और ये है वाटर लोटस, तो ये आपका किस पे आएगा, स्पॉन्जी बॉडी होती है इसका, तो हो जाएगा थ्री नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे four one two five three, तो four one two five three आपका किस ऑप्शन से हम मैच करेंगे यहाँ पे, ये आपको बताना है। तो ये है आपका ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है हमारे सामने, देखिए यहाँ पे एक्स वाई डब्ल्यू जेड ये सब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। ठीक है, तो इसमें से सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। कैसे, ये देखिए, देखिए यहाँ पे लिखा है डब्ल्यू कुड बी कोकोनट, तो डब्ल्यू यहाँ पे है। प्लांट ग्रोज इन वाटर, तो ये प्लांट पानी में नहीं ग्रो होता है, तो कोकोनट का कहाँ पे होता है, सी के किनारे पे। ठीक है, where X could be duckweed, X क्या लिखा है, कैन फ्लोट वेरी, अब देखिए प्लांट ग्रो होता है किसमें, पानी में, ये ठीक बात है। Can float freely on the water surface, और ये वाटर सरफेस से फ्लो करता है तो ये डकवीड हो सकता है, यस। तो एक्स पे क्या हम लिख सकते हैं, डकवीड लिख सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो यही ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा, बाकी जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं वो इसमें से मैच नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा और बता दे रहा हूँ। देखिए डब्लू पे हम क्या लिख सकते हैं, कोकोनट लिख सकते हैं, कॉफ़ी लिख सकते हैं, एक्स में हम डकवीड लिख सकते हैं, और वाई पे जैसे लिखा है it is fully submerge plant, तो सबमर्ज प्लांट यानी कि जो पानी के एकदम नीचे होता है, ठीक है ना, पानी के अंदर ही वो प्लांट रहता है, बाहर वो नहीं होता है। तो इसमें एक्स वाई की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, हाइड्रिला लिख सकते हैं या टेप ग्रास लिख सकते हैं। ठीक है, और जेड आपका लिखा है it is fully submerge, ये फुल्ली सबमर्ज नहीं होता है, थोड़ा सा बाहर निकला होता है, थोड़ा सा अंदर होता है, तो ये क्या हो जाएगा, वाटर लिली या लोटस। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। यहाँ पे आपको ये बताना है कि कौन सा प्लांट होता है जिसे एक्वेरियम में रखा जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर बी, ये क्या है, हाइड्रिला। हाइड्रिला की सबसे खास बात क्या है कि ये सबमर्ज होता है, अंदर होता है, और साथ ही साथ इसके पास स्टोमेटा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर डायग्राम से आपको बताना है, ट्रांसपोर्टेशन बताना है एक्स। देखिए रूट से पहले यहाँ पे देखिए जो एक्स है स्टेम से कहाँ जाएगा, रूट में जाएगा, और लीफ से पहले स्टेम में जाएगा, यानी कि लीफ से क्या आ रहा है, स्टेम में जा रहा है, फिर स्टेम से आपका कहाँ पे जा रहा है, रूट में जा रहा है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, पत्तियाँ क्या करती हैं, फूड बनाती हैं, क्या बनाती हैं, फूड। तो एक्स क्या हो जाएगा, फूड। ठीक है, एक्स हो जाएगा आपका फूड, ठीक, फूड हो जाएगा। ठीक है, देखिए पेन थोड़ा सा चलता नहीं है ना स्क्रीन पे, तो थोड़ा सा मैं बोल रहा हूँ तो आप ध्यान से सुनिएगा। फूड, एक्स फूड हो जाएगा। ठीक है, देखिए बहुत कोशिश करता हूँ, नहीं चलता है तो लिखते हुए भी नहीं बनता है इसमें, F double O D food. ठीक, अब यहाँ पे वाई है, देखिए वाई क्या है, रूट से निकल रहा है, स्टेम में जा रहा है, और स्टेम से फिर कहाँ पे जा रहा है, लीफ में जा रहा है। तो ये क्या हो सकता है, रूट से हम क्या क्या एब्जॉर्ब करते हैं, वाटर एब्जॉर्ब करते हैं या फिर मिनरल एब्जॉर्ब करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे देखिए फूड एक्स क्या हो जाएगा, फूड, और वाई क्या हो जाएगा, वाटर। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, यहाँ पे देखिए ट्रांस एक्सपेरिमेंट हो रहा है, तो तमन्ना है वो एक्सपेरिमेंट करती है। यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे पूछा गया ये एक्स है क्या, ठीक है ना, तो एक्स क्या है, ये देखिए ये प्लांट है, वाटर प्लांट है, वाटर प्लांट अंदर है, तो यहाँ पे ये क्या चीज़ है, सनलाइट भी आ रही है, तो यहाँ पे पौधा अपना खाना प्रिपेयर करेगा और क्या रिलीज़ करेगा, ऑक्सीजन रिलीज़ करेगा। तो एक्स की जगह पे क्या होगा, ऑक्सीजन यहाँ पे है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन।
अगला क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर। यहाँ पे देखिए डेट पाम, डेट पाम देखिए आपको कहाँ पे मिलता है, डेट पाम आपका डेजर्ट प्लांट है, तो डेट पाम के जैसा और कौन सा प्लांट होता है, कीकर का, ठीक है ना, कीकर का प्लांट, ये भी आपका डेजर्ट एरिया में होता है। टेप ग्रास सबमर्ज प्लांट है, पानी के अंदर होता है, हाइड्रीला भी पानी के अंदर होता है। फिर है देवदार, देवदार आपका हिली हिली प्लांट है और पाइन भी आपका हिली प्लांट है, तो तीनों सेम रिलेशनशिप में है, तो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है कि रवि एक पत्ती को तोड़ता है, ठीक है, जो प्लांट यहाँ पे लगे हुए हैं, और वो आयोडीन का टेस्ट करना चाहता है, ठीक है ना, तो वो किस प्लांट से अच्छे से करेगा। तो देखिए ये प्लांट है, इसमें पानी भी लगा हुआ है, लेकिन इसे कहाँ पे वुडन कपबोर्ड में रखा गया है, सनलाइट यहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। और यहाँ पे बी नंबर क्या है, place in the garden dry soil in the pot, तो ये सूखी मिट्टी में इसे रखा गया है, ठीक है ना, पानी नहीं है इसमें। फिर यहाँ पे सी नंबर पे place in the garden all the leaves have smeared with Vaseline, और इसकी जो पत्तियाँ हैं इसको किस में रखा गया है, इसके ऊपर वैसलीन लगा दी गई है। फिर है डी नंबर, देखिए यहाँ पे place near on the window and well water, तो देखिए विंडो के पास रखा भी हुआ है, इसमें पानी भी है और यहाँ पे सनलाइट भी है, तो जब सनलाइट होगा तभी तो क्लोरोफिल उसमें होगा, तभी तो स्टार्च बनेगा, तभी तो ग्लूकोज बनेगा, तभी हम आयोडीन का टेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा एक्सपेरिमेंट करने के लिए कौन सा प्लांट यूज़ होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है डब्ल्यू एक्स वाई के बारे में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, पहला है in W leaves becomes green, पत्तियाँ ग्रीन है, fleshy and woollen perform the process of photosynthesis. तो देखिए ये कैक्टस का प्लांट है, तो कैक्टस के प्लांट में, ठीक है, पत्तियाँ खाना नहीं बनाती हैं, ठीक है, कौन खाना बनाता है, स्टेम खाना बनाता है, ठीक है, तो पहला गलत हो जाएगा, ठीक है, पहला गलत हो जाएगा। बी नंबर है both W and X lack of chlorophyll, तो डब्ल्यू और एक्स दोनों में क्या क्लोरोफिल की कमी है, क्लोरोफिल की कमी इसमें नहीं है। क्यों नहीं कमी है, क्योंकि देखिए ये भी ग्रीन है, ये भी ग्रीन है, तो ग्रीन होने की वजह क्या है, क्लोरोफिल, तो ये भी गलत हो गया। सी नंबर है प्लांट वाई लैक्स क्लोरोफिल, तो plant Y lacks chlorophyll and does not perform photosynthesis. तो देखिए जब यहाँ पे वाई जो है यहाँ पे ये ग्रीन कलर का होता है, ये फोटोसिंथेसिस का काम करता है, लेकिन ये वीनस फ्लाई ट्रैप है, इसमें मिनरल्स नाइट्रोजन की कमी होती है तो कीड़ों को खाता है, इंसेक्टिवोरस प्लांट है ये, तो ये भी गलत हो गया। तो इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, none of these. Question number fifteen, during the process of making food by plants release. तो देखिए जब फूड देखिए जब फूड बनाया जाता है तो कौन सी गैस रिलीज़ होती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में जो गैस रिलीज़ होती है प्लांट से वो है आपकी oxygen. Question number sixteen, achiever section के क्वेश्चन हैं यहाँ पे। चलिए तो इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं।
देखिए यहाँ पे हमें वेन डायग्राम दे रखा है, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बताना है कि कैसे, अ, यहाँ पे क्या होगा। तो देखिए पी की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, वाटर लिली। ये देखिए स्टोमेटा इसके, अ, अपर साइड पे जो लीव्स होती हैं उस पर प्रेजेंट होता है, साथ ही साथ एक्वेटिक प्लांट है तो दोनों में आ जाएगा वाटर लिली। अब देखिए एक्वेटिक प्लांट भी हो लेकिन साथ साथ स्टोमेटा एब्सेंट हो तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा टेप ग्रास, ठीक है। तो टेप ग्रास में भी स्टोमेटा एब्सेंट होता है, साथ ही साथ हाइड्रीला में भी एब्सेंट होता है, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा option number A. Question number 17, the same amount of water poured in the two identical container P and Q, the container Q is set up as control, both container are left on the table near the window for the 2 days, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है कि ये जो आपका प्लांट है, ठीक है, ये जो प्लांट है आपका, इसमें आपका प्लांट लगा हुआ है, ठीक है ना, और यहाँ पे पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो होगा क्या, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसमें होगा ये, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्यों होगा ऑप्शन नंबर बी? देखिए लिखा है the water level of container P, तो कंटेनर पी का जो वाटर लेवल है वो क्या होगा, धीरे धीरे कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि देखिए ट्रांसपिरेशन प्रोसेस से जब वाटर ऊपर जाएगा तो स्टोमेटा के थ्रू, सॉरी देखिए जब पानी ऊपर जाएगा रूट से, ठीक है ना, लीव्स के पास, तो ट्रांसपिरेशन के माध्यम से क्या होगा, ये बाहर निकलेगा, ठीक है। तो पानी का लेवल यहाँ पे क्या होगा, कम होगा। लेकिन कंटेनर क्यू में कोई भी प्लांट है नहीं, तो यहाँ पे जितना पानी है उतना ही पानी यहाँ पे रहेगा, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया क्वेश्चन। तो इसीलिए लिखा है container Q will remain unchange. Question number 18, question number 18 पे आएंगे, यहाँ पे ट्रू फॉल्स बताना है। Deciduous tree grow new leaves in the summer season, ठीक है। तो जो डिडिशियस ट्रीज़ हैं उनकी नई पत्तियां समर सीजन में आती हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तो ये हो गया है आपका फॉल्स, ठीक है। फिर है plants like apple shed their leaf in the winter, तो एप्पल के जो प्लांट हैं, देखिए यहाँ पे जो नई लीव्स आती है ना, ये भी जान लीजिए, ये स्प्रिंग सीजन में आती हैं, ठीक है ना, समर सीजन में नहीं आती। Plants like apple shed their leaves in the winter, तो ये आपका हो जाएगा ट्रू। तो, अ, जो आपकी एप्पल का पेड़ होता है ना, इसकी पत्तियाँ शेड कब होती हैं, विंटर सीजन में। Leaves of the most coniferous trees are needle shape, और जो कोनिफेरस ट्रीज होती है यानी कि जो हिल एरियाज पे उनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो नीडल शेप की होती है, ये भी ट्रू है। और plants of coastal areas have modified into spines, तो कोस्टल एरियाज़ की जो, अ, प्लांट होते हैं वो स्पाइंस यानी कि उसमें चेंज होते हैं कांटों में, बिल्कुल भी नहीं। डेजर्ट प्लांट्स के चेंज होते हैं कांटों में, तो इसका हो जाएगा फॉल्स, ट्रू ट्रू फॉल्स। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। Question number 19, आइडेंटिफाई द ग्रुप, यहाँ पे आपको ग्रुप बताना है आ, कौन सा सबसे डिफरेंट है। तो देखिए फर स्प्राउस पाइन, तो यहाँ पे सबसे डिफरेंट आपका हाइड्रिला है, क्यों? क्योंकि ये वाटर प्लांट है, बाकी सभी जितने यहाँ पे दे रखे हैं तीनों ये क्या है आपके हिली प्लांट्स हैं। Question number second, group second, pitcher plant, sundew, bamboo and Venus fly trap. तो, तो यहाँ पे बम्बू अलग है क्योंकि पिचर प्लांट, सनड्यू और वीनस फ्लाई ट्रैप जो है ये तीनों आपके क्या हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट है। थर्ड नंबर है water lettuce, tape grass, water hyacinth, duckweed. तो यहाँ पे सबसे डिफरेंट कौन सा है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो डिफरेंट है वो है टेप ग्रास। टेप ग्रास क्या है आपका सबमर्ज प्लांट है, यानी कि पानी के अंदर रहता है, लेकिन ये क्या होते हैं, वाटर लोटस, वाटर है कि डकवीड, ये सब सरफेस पे रहते हैं, ठीक है। तो कुछ बाहर पार्ट रहता है, कुछ अंदर पार्ट रहता है इनका। तो इसमें से कौन कौन सा है, हाइड्रिला, बम्बू और टेप ग्रास। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक, option number B. Question number twenty, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि कौन सा टेस्ट हम करेंगे, ठीक है, कौन सा टेस्ट हम यहाँ पे करेंगे कि जिससे हमें ये पता चल जाए कि आपका स्टार्च को टेस्ट करेंगे। तो देखिए स्टार्च हम तभी टेस्ट कर पाएंगे जब वो क्लोरोफिल वहाँ पे होगा। तो क्लोरोफिल आपका किस जगह पे सिर्फ और सिर्फ मिलेगा, ये आपका क्यू जगह पे मिलेगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा क्यू ओनली, ठीक है। क्वेश्चन बहुत बड़ा दे रखा है, लेकिन बहुत सिंपल सी बात थी कि हम किस पॉइंट पे स्टार्च हमें मिलेगा, तो क्यू पॉइंट पे मिलेगा, ठीक है। अब देखिए NSO question S O F two thousand twenty two का क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का भी बताऊंगा, क्योंकि जो मेरे पास बुक है उसमें टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के क्वेश्चन है, वो पुरानी एडिशन की बुक है, और एक बच्चे ने इसे भेजी थी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की, तो मैं उस बच्चे से बोल दूंगा कि आप हर चैप्टर का भेज दीजिए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम करते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ आपको बताना है कि जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है, ठीक है, वो कौन सा है। तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर आपके मिलते हैं सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में, तो क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है और ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे आपको पी क्यू आर बताना है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर डी। कैसे, देखिए पी पे हम क्या लिखेंगे, एक्वेटिक प्लांट है, ऐसा प्लांट जो पानी में हो, तो यहाँ पे लिखा है एस, ठीक है, वो होना चाहिए। उसके बाद लिखा है plant mainly completely submerge in water, यानी कि ऐसा प्लांट जो पानी में पूरा का पूरा डूबा हुआ है, तो पानी में सबसे पूरा कौन सा डूबा होगा, यस है, तो पी पे क्या लिख सकते हैं हम, टेप ग्रास, ठीक है। फिर यहाँ पे आते हैं क्यू पे, हम डकवीड क्यों लिखे हैं, plants float freely on the water, तो ऐसा प्लांट जो पानी पे फ्रीली मूव करता रहता है, तो वो क्यू पे यस यस लिखा है, तो यहाँ पे क्या होगा, डकवीड। उसके बाद है आर, तो यहाँ पे लिखा है वो प्लांट ना रिलीज मतलब फ्रीली ना करता हो। फिर यहाँ पे plant is fix to the bottom of the pond and leaves remain float, तो प्लांट जो है वो बॉटम में फिक्स होता है, साथ ही साथ उसकी जो लीव्स होती हैं वो फ्लोट करती हैं, तो ये एस, तो वो कौन सा प्लांट हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा वाटर लिली, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक। अब यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, थ्री पे क्या करना है, ये देखिए मशरूम है, मशरूम के बारे में आपसे पूछा गया है। क्या पूछा गया है, दो बॉक्सेस हैं, ये ब्लैक बॉक्स है, यहाँ डिकेइंग मैटर है, डिकेइंग मैटर पे ही आपको पता है कि जो आपके मशरूम होते हैं वो ग्रो करते हैं, ठीक है। ये वेट सॉइल है यानी कि थोड़ी सी गीली सॉइल है, और यहाँ पे ड्राई सॉइल है और ग्लास बॉक्स जो है वो बंद है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि कौन सा मशरूम इसमें ज़्यादा टाइम तक आपका सर्वाइव नहीं करेगा, तो वाई वाला नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई डिकेइंग मैटर है ही नहीं, ठीक है, डिकेइंग मैटर है ही नहीं, तो कैसे ये आपका उस पर ग्रो करेगा। साथ ही साथ ये ड्राई सॉइल पे भी ग्रो नहीं करेगा, ठीक है ना। ये मीठी जो गीली मिट्टी होती है उन पे ये ज़्यादा ग्रो करते हैं, ठीक है, बरसात के सीज़न में भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इसका जो आंसर बनेगा ना, ऑप्शन नंबर बनेगा बी, वाई जो है वो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन है question number four, Saurabh observe a plant about a year and wrote down the following points in diary. तो उस देखिए सौरभ एक लड़का है जो अपनी डायरी में एक प्लांट को देखता है, उसे ऑब्जर्व करता है, उसके बारे में लिखता है। इट है लॉट्स ऑफ ब्रांचेस and leaves, और उसके पास बहुत सारी ब्रांचेस हैं, लीव्स हैं, और ये अपनी पत्तियों को विंटर में क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, किससे, सॉरी it shed leaves, ये हर ठंडी में अपने पत्ते को गिरा देते हैं, ठीक है, और ठंडी से अपने आप को बचाते हैं। It grow the new leaves again spring season, और स्प्रिंग सीजन में फिर से नए पत्तियाँ इस पर आती हैं। तो वो कौन सा प्लांट के बारे में ये बात कर रहा है, तो ये जो इस प्लांट के बारे में बात कर रहा है उसे हम कहते हैं डिसीसियस प्लांट। तो डिस डेडिसियस प्लांट जो होते हैं वो अपनी पत्तियों को गिराते हैं और फिर से नई पत्तियाँ स्प्रिंग सीजन में उनके पास आती हैं। फाइव नंबर, यहाँ पे देखिए ये एक एक्सपेरिमेंट है। एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया है कि एक वेल वाटर पॉट है जिसे ओपन विंडो में रखा गया है कुछ पाँच दिनों के लिए, ठीक है। तो कौन सा कंक्लूजन यहाँ पे नहीं निकलेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक छोटा प्लांट था, पाँच दिनों के बाद देख रहा है ये प्लांट बड़ा हो गया है, ठीक है। तो क्या कंक्लूजन निकल रहा है ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क्या, the plant store extra food prepare by the leaves as the glucose. तो देखिए जो प्लांट पे सनलाइट पड़ रही है उससे क्या होगा, ग्लूकोज इस पर स्टोर हो रहा है, और क्या हो रहा है कि प्लांट एक्स्ट्रा फूड से क्या हो रहा है, ग्रो कर रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे मैं क्वेश्चन 2021 का भी क्वेश्चन करवा दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये जो बुक है ना, यहाँ तक देखिए सारे क्वेश्चन सेम है, ठीक है ना। बस जो नई एडिशन की बुक आती है उसमें ये लोग क्या करते हैं कि 2021 की जगह पे 2022 का पेपर क्वेश्चन डाल देते हैं, ठीक है। तो 2021 का भी कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, देखिए पहला क्वेश्चन है, refer to the given classification table and select the option which correctly identify the plant and bears woody cones instead of flower, ठीक है। तो वुडी प्लांट के बारे में पूछा गया है जिसकी वुडी कोन्स होती हैं, ठीक है। तो वो कौन से प्लांट होंगे, तो भैया ये हो जाएगा एक्स। क्यों एक्स हो जाएगा, क्योंकि देखिए प्लांट इन हिली एरियाज, तो हिली एरिया में ऐसे ही वुडी कोन्स वाले पेड़ होते हैं, ठीक है ना। बस यही आपसे पूछा गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक्स, ठीक है।
Two second number, which of the following statement correct about the dodder plant. तो डॉडर प्लांट के बारे में क्या सही दे रखा है? It can prepare food and eat insect, तो ये गलत है, ये अपना खाना खुद नहीं बना सकता। It special structure called pitcher have digestive fluid, ये भी गलत है। पिचर स्ट्रक्चर आपका किसमें होता है? पिचर प्लांट में, ना कि डॉडर में। फिर है C number, it can obtain nutrition from other plant as it can prepare its own food, तो देखिए ये सही है, ठीक है ना, ये न्यूट्रिशन अदर प्लांट से लेता है और अपना खाना खुद नहीं बनाता है, ठीक है। और उसके बाद है थर्ड नंबर, यहाँ पे आपको रिलेशनशिप बताना है टेप ग्रास। देखिए टेप ग्रास क्या है, सबमर्ज प्लांट है, पूरा का पूरा डूबा रहता है, तो इसमें से और कौन सा ऐसा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पॉन्ड वीड, ठीक है ना, मतलब टेप ग्रास के जैसा क्या है, पॉन्ड वीड है। फिर देखिए मैंगो ट्री की तरह नीम का ट्री है, फिर कैक्टस ट्री की तरह आपका कीकर का पेड़ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे देखिए एक्स और वाई, तो ये है आपका वीनस फ्लाई ट्रैप और ये है आपका क्या, पिचर प्लांट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये इनके बारे में क्या सिमिलैरिटीज़ है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका answer option number D, need to overcome deficiency of nitrogen, ठीक है। तो ये इसीलिए कीड़ों को खाते हैं ताकि नाइट्रोजन की कमी को ये पूरा कर सकें। और आज का last question, which of the following the raw material of the need making food. तो देखिए क्या क्या ज़रूरत होता है। पहली जो कैल्शियम की ज़रूरत नहीं होती खाना बनाने के लिए प्लांट को, क्लोरोफिल की ज़रूरत होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है। उसके बाद है ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती, वाटर की ज़रूरत होती है और साथ ही साथ सनलाइट की ज़रूरत होती है। तो क्या हो जाएगा two three five six, two three five six option number B. तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में लिख के बताइएगा। वीडियो देख के मज़ा आया कि नहीं आया, पढ़ने में मज़ा आया कि नहीं आया, ठीक है ना, मज़ा आया तो लिख के बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आप मुझे कुछ पे करना चाहते हैं तो आप मेरे गूगल पे पे देखिए बात ये है ना कि आप अगर पे करेंगे, ठीक है, तो मैं जल्दी से जल्दी टैबलेट लूँगा और टैबलेट लूँगा तो जो वीडियोस और अच्छे तरीके से और भी बना सकता हूँ उसे, ठीक है। तो आपके मन के ऊपर है कि अगर आप कुछ डोनेट करना चाहते हैं तो ही आप करिएगा, ज़बरदस्ती आप मत करिएगा, ठीक है। तो मैं आपको क्यू आर कोड दिखा दे रहा हूँ, वहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये है मेरा क्यू आर कोड और इसे आप स्कैन करके आप मेरे अकाउंट में सीधे पैसे डाल सकते हैं। अगर आप इच्छुक हैं तो, अगर आपका मन नहीं करता है ऐसा करने का तो आप बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। आप अपने इच्छा के अनुसार भेज सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।